हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर भाषण पढ़ेंगे, तो वीडियो शुरू करते हैं। सम्मानित प्राध्यापक, शिक्षक, अभिभावक और मेरे प्रिय मित्रों, सभी को सुप्रभात। तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा देने वाले नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 22 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे में कटक, उड़ीसा में हुआ था। वे एक महान स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्नीस में पहली भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए आज़ाद हिंद फौज को खड़ा किया और हजारों भारतीय युवाओं को ब्रिटिश औपनिवेशिक शासक से स्वतंत्रता के लिए संघर्ष में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। सुभाष चंद्र बोस की भागीदारी सविनय अवज्ञा आंदोलन के साथ बढ़ गई। यहीं से सुभाष चंद्र बोस भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का हिस्सा बने। इसके अलावा उन्नीस सौ उनतालीस में वह कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष बने। हालांकि उन्होंने इस पद से शीघ्र ही इस्तीफा दे दिया। netaji अकेले के दम पर स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए फौज तैयार कर ली। सभी उनकी प्रतिभा देखकर दांतों तले तले उंगली दबा लेते थे। अंग्रेज सरकार समझ गई थी कि अगर सुभाष जी कुछ दिन भी स्वतंत्र रहे तो बहुत शीघ्र ही देश को उनके चंगुल से छुड़ा लेते। इस डर से अंग्रेज ने अंग्रेजों ने सुभाष चंद्र बोस को नज़र बंद कर दिया। इसकी वजह से ब्रिटिश शासन से उनका विरोध बढ़ गया। हालांकि अपनी चतुराई के कारण उन्होंने उन्नीस सौ इकतालीस में गुप्त रूप से देश छोड़ दिया। तब वह अंग्रेजों के खिलाफ मदद मांगने के लिए यूरोप गए। सबसे उल्लेखनीय उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ रूस और जर्मनों की मदद मांगी। subhash chandra bose एक महान भारतीय राष्ट्रवादी थे। लोग आज भी उन्हें अपने देश प्रेम के लिए याद करते हैं। सबसे उल्लेखनीय सबसे उल्लेखनीय उन्होंने अपने उन्होंने ब्रिटिश शासन के खिलाफ बहादुरी के साथ लड़ाई लड़ी। सुभाष चंद्र बोस निश्चित रूप से एक क्रांतिकारी स्वतंत्रता से सेनानी थे। मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। आप सभी की आभारी हूँ जो आपने मुझे इतना धैर्यपूर्वक सुना। धन्यवाद।